हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। और आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक गुड न्यूज़ है, जैसा कि आपको इंटरफेस पे भी दिख रहा होगा, वन स्टूडेंट वन लैपटॉप ये एक योजना है। और इस योजना से किन किन स्टूडेंट्स को लैपटॉप का लाभ मिलेगा, कैसे मिलेगा, इसका क्या प्रोसेस रहने वाला है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। सबसे पहले आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट हो, चाहे आप यूपी स्कॉलरशिप की अपडेट हो, चाहे आपका फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन का अपडेट हो, चाहे वन स्टूडेंट वन लैपटॉप योजना की अपडेट हो, और चाहे आपके पॉलिटेक्निक और डी फार्मा की अपडेट हो, हर एक प्रकार के अपडेट्स के लिए आप चाहे तो सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, आज की लेटेस्ट अपडेट है, वन स्टूडेंट वन लैपटॉप योजना है। तकनीकी कॉलेजों के हर छात्र के पास होगा अपना लैपटॉप। aicte ने कॉलेजों को लिखा पत्र। अब aicte क्या होता है? All India Council for Technical Education. इसने क्या किया है, कॉलेजों को पत्र लिखा। और आज की ये लेटेस्ट अपडेट है, फ्राइडे सिक्स अक्टूबर 2023 की ये लेटेस्ट अपडेट है। तो इसको विस्तार में देखते हैं, इसका वितरण कैसे होगा, यानी कि ये योजना क्या है, कौन कौन से स्टूडेंट्स का इसका लाभ मिलेगा, और खास करके जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के हैं, डिफार्मा के हैं, मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के हैं, उनको ये लाभ मिलने वाला है लैपटॉप का। आपको मालूम है कि वर्तमान की बात करें तो जो भी आपकी चीज़ें हैं वो डिजिटल होती जा रही हैं, चाहे वो पेमेंट का मामला हो, चाहे हर एक चीज़ का, या फिर कई सारे फॉर्म वगैरह ऐसे आते हैं जो स्टूडेंट्स अपने मोबाइल फ़ोन से नहीं भर पाते हैं, दिक्कत आती है, काफ़ी सारी समस्याएँ आती हैं। तो अगर आपके पास लैपटॉप रहेगा तो आप सारे कार्य को आसानी से, सही तरीके से, सुचारू तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, A I C T E one student one laptop की योजना को सफलतापूर्वक शुरू करने वाले अपने तकनीकी कॉलेजों को सराहना एवं प्रशंसा पत्र भी देगा। इसका मकसद ऐसे संस्थानों को राष्ट्रीय निर्माण के अच्छे कार्य में भाग लेने के रूप में यह प्रशंसा प्रमाण पत्र के साथ मान्यता दी जाएगी। अब देखिए इसका पूरा प्रोसेस क्या है, ये आपका वन स्टूडेंट वन लैपटॉप जो योजना है ये आपका पूरा है क्या, इसका प्रोसेस क्या रहने वाला है, किन किन स्टूडेंट्स को मिलेगा, इसके बारे में विस्तार से बात करते हैं। तो यहाँ देखिए, अब उच्च शिक्षा संस्थानों संस्थानों के छात्र अपने लैपटॉप पर पढ़ाई करेंगे। Engineering, management, pharmacy, architecture, planning जैसे पाठ्यक्रम के छात्रों को पढ़ाई में प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करने के लिए वन स्टूडेंट वन लैपटॉप योजना शुरू की जा रही है। इसके लिए अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि aicte ने अपने सभी मान्यता प्राप्त कॉलेजों को पत्र लिखकर इस योजना को शुरू करने को कहा है। अब ये योजना शुरू कैसे होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे शुरू होने वाली है। खास बात यह है कि सामाजिक और आर्थिक रूप से कमजोर और दिव्यांग वर्ग के छात्रों के लिए सी एस आर फंडिंग के माध्यम से लैपटॉप उपलब्ध कराया जाएगा। यहाँ पर देखिए, एक आर्थिक और सामाजिक रूप से मतलब कमजोर और दिव्यांग वर्ग के छात्रों के लिए ही कहा जा रहा है, यानी कि जाहिर सी बात है अगर आपके यहाँ पैसे की कमी नहीं है या फिर कहिए कि आपका जो इनकम है आपके फैमिली की वो दो लाख तीन लाख से ज़्यादा है तो आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। जो कहिए कि आर्थिक रूप से कमजोर है, गरीब है और दिव्यांग बच्चे हैं उन्हीं को इसका लाभ मिलेगा, और जिनके पास पैसे की कमी नहीं है वो तो अपना खुद भी खरीद सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए एक चीज़ आई है, छात्रों के लिए सी एस आर फंडिंग के माध्यम से लैपटॉप उपलब्ध कराया जाएगा। ये सी एस आर फंडिंग है क्या, तो मैं आपको नॉर्मल भाषा में बता दूं, जो भी आपकी बड़ी बड़ी कंपनियां, फैक्ट्रियां होती हैं, उनका कहिए कि प्रॉफिट ज़्यादा होता है, पाँच करोड़ हो गया, आठ करोड़, दस करोड़ ऊपर हो गया ऐसे, तो उनका जितना भी प्रॉफिट होता है उसका दो से तीन परसेंट उनको फंड के रूप में देना होता है, नॉर्मल भाषा में कहे तो उनको दान करना होता है। तो वो जो दान करेंगे तो जो आपके तकनीकी शिक्षा के यानी कि जो भी आपके कॉलेज वगैरह है वो जाएंगे, वहाँ बात करेंगे कि हाँ आप जो पैसा दान कर रहे हैं यानी कि फंड, फंडिंग कर रहे हैं वो पैसा आप हमें दे दीजिए, जिससे कि बच्चों को फ्री टैब लैपटॉप की जो प्रक्रिया है उसको सुचारू रूप से संपन्न कराई जाएगी और उसी पैसे से बच्चों को लैपटॉप दिया जाएगा। ये आपका होता है सी एस आर फंडिंग, ठीक है। उसके बाद से आप देखिए aicte के वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि वे अपने सभी कॉलेजों के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन ई पी 2020 के तहत यह योजना ला रहे हैं। दरअसल विज्ञान, इंजीनियरिंग, प्रबंधन, प्रौद्योगिकी, वाणिज्य, कला आदि के क्षेत्रों के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग जरूरी है, क्योंकि तेजी से बढ़ते डिजिटल युग में प्रौद्योगिकी किसी भी पाठ्यक्रम, स्ट्रीम या डोमेन में छात्रों को आगे बढ़ने में मदद करती है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर ही बताया कि सारी चीज़ें अब आपकी डिजिटल हो रही है, हर एक चीज़ पेमेंट से लेकर के हर एक काम आपके डिजिटली हो रहे हैं और अगर आपके पास लैपटॉप रहेगा तो आप हर एक काम को घर बैठे सही तरीके से सुचारू रूप से संपन्न कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पे शिक्षण प्रबंधन प्रणाली भी विकसित की जाए, विकसित की, मतलब यही चीज़ें इसमें भी बताई गई हैं कि आपका ये सारी चीज़ें अगर हो जाएंगी, आप जितने भी कार्य हैं, मैनेजमेंट हो गया, जो भी सारी चीज़ें हो गई, उसका आप आसानी से उपयोग कर सकते हैं और घर बैठे आप आसानी से हर एक काम कर सकते हैं। ये सभी बच्चों के पास अगर लैपटॉप हो तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारी समस्याएं आती हैं, जैसे कि मान लीजिए कि कोई फॉर्म ही भरना है तो अब जाकर के बच्चे सौ रुपये, पचास रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये देते हैं। अगर उनके पास लैपटॉप रहेगा तो खुद से अपना भर सकते हैं और उनके पैसे की बचत होगी और अन्य भी सारी चीज़ें जो उनको सीखना होगा, जो कल के आगे चल के अब अच्छे अच्छे काम करें, अच्छी अच्छी चीज़ें सीखे, प्रोग्रामिंग करें, जो भी करना होगा वो घर बैठे कर सकते हैं। तो वही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, ठीक है। यहाँ आप देखिए लाएगी बदलाव। aicte के अध्यक्ष प्रोफेसर टी सी सीताराम जो सॉरी टी जी सीताराम ने बताया कि aicte से मान्यता प्राप्त सभी कॉलेजों से आर्थिक रूप से सक्षम छात्रों को अपना लैपटॉप खरीदने और सामाजिक आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए सीएसआर कोष के माध्यम से लैपटॉप की अपील की गई है। अब ये देखिए जो पैसा मिलेगा अभी ये कंफर्म नहीं है कि हाँ आपको डायरेक्ट लैपटॉप ही मिलेगा या फिर आपका कहिए कि आपके खाते में पैसा भेजा जाएगा। जाहिर सी बात है अगर आपके खाते में भी पैसा भेजा रहा है तो वो भी अच्छी चीज़ रहेगी। कभी कभी ये होता है कि कॉलेजों में पैसा तो जाता है लेकिन बच्चों तक पहुँच नहीं पाता है, ये स्थिति आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो इस तरीके की समस्या आ जाती है, ठीक है। तो आप देखिए उन्होंने कहा कि सीएसआर फंडिंग के लिए तकनीकी कॉलेज विभिन्न उद्योगों या समुदाय या परोपकारी संगठनों के समर्थन मांग सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि सभी तकनीकी संस्थान इसे सकारात्मक पहल के रूप में लेंगे और शुरू करने की पहल करेंगे। यानी कि सीधे शब्दों में aicte के द्वारा, aicte के द्वारा कहा जा रहा है कि आप लोग जैसे कि जो भी आपका बड़े बड़े उद्योग कंपनी हो गए जो आपकी फंडिंग देते हैं, कहिए कि दो परसेंट तीन परसेंट अपनी प्रॉफिट का, वहाँ से जाकर के ये कहेंगे, बात करेंगे और वहाँ से जो पैसा आएगा उस पैसे से बच्चों को कहिए कि लैपटॉप वगैरह दिया जाएगा। तो ये एक तरीके से अच्छी स्कीम है, अगर हो जाता है, लागू हो जाता है और बच्चों को मिलता है तो बहुत ही अच्छी स्कीम है एक तरीके से कि सभी के पास अगर लैपटॉप वगैरह होगा तो आगे चल के पढ़ने में भी या फिर जो भी चीज़ हो उसको करने में काफ़ी आसानी होगी, काफ़ी आसानी से बच्चे जो भी कार्य करना हो वो अपना करेंगे। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। और रही बात आपके फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन डिस्ट्रीब्यूशन की, उससे इसका इससे उस पर कोई लाभ मतलब कि प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये नहीं कि अब लैपटॉप मिलने वाला है तो आपका टैबलेट वगैरह जो मिलने वाला है वो नहीं मिलेगा, वो आपका मिलेगा ही मिलेगा। और ये आपकी अलग से योजना है, अलग से एक स्कीम है। बस इतना कहा गया है कि हाँ जो आर्थिक रूप से कमजोर है, गरीब है, दिव्यांग है, उनको इसका लाभ यानी कि लैपटॉप का लाभ मिलेगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।